Welcome to Dastak academy. Dastak academy में स्वागत है आप सभी का। गाइस इस वीडियो में पढ़ेंगे हम सभी लोग प्रमुख स्थल एवं उसके निर्माणकर्ता, ठीक है ना। प्रमुख स्थल एवं उनके निर्माणकर्ता से 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे, जिससे कि गाइस पेपर में यही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो वीडियो की क्वालिटी देखें, क्वेश्चन समझ में आए, अच्छे लगे तभी लास्ट में सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। इसकी फ्री PDF फाइल आप सभी को टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है ना। वहाँ से फ्री में सभी वीडियोज़ की PDF आप सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। कोई सा भी एग्जाम हो, ऑल इंडिया स्टेट का या फिर स्टेट वाइज कोई सा भी एग्जाम हो, railway NTPC group D, SSC, UPSC, UP triple S C, UPSI, सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या बना है, भारत के ऐतिहासिक स्थल है, ठीक है ना, उनके निर्माणकर्ता कौन थे वो पूछ रहा है। इस चैप्टर से गाइस क्वेश्चन बनते रहते हैं, आपसे लोग ध्यान नहीं देते हो, ठीक है ना। ये चैप्टर आपसे लोग पूरा पूरा कंप्लीट कर लो। दिल्ली का लाल किला निम्न में से किसने बनवाया था, बताओ फटाफट। दिल्ली का जो लाल किला है किसने बनवाया था? फर्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर क्या करेक्ट आंसर जा रहा है बता सकते हो लास्ट में अपना स्कोर, ठीक ना, लास्ट में अपना स्कोर बता सकते हो कितने क्वेश्चन सही कर पाए हो। दिल्ली का लाल किला निम्न में से किसने बनवाया था? तो फर्स्ट का सी करेक्ट है, यहाँ पर शाहजहां ने बनवाया था, याद रखें आप सभी लोग, ठीक है ना, सी करेक्ट है, शाहजहां ने दिल्ली का लाल किला बनवाया था, याद रखें आप सभी। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किस वर्ष किया गया? दिल्ली का जो लाल किला था इसका निर्माण किस वर्ष किया गया था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक ना। दिल्ली का लाल किले का निर्माण, दिल्ली के लाल किले का निर्माण 1648 ईस्वी में किया गया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, याद रखें 1648 ईस्वी में, ठीक है ना। फर्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन का ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखो फिर यहाँ पर, निम्न में से किस किसका वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी जी थे? किस मतलब कि इसमें से किस यहाँ पर कौन सी इस स्थल के निर्माणकर्ता उस्ताद अहमद लाहौरी थे, बताओ फटाफट। उस्ताद अहमद लाहौरी ने किस चीज़ का निर्माण किया था? थर्ड क्वेश्चन का बी करेक्ट है, लाल किले का निर्माण उस्ताद अहमद लाहौरी ने किया था। फिलहाल राइट इसका ऑप्शन नंबर बी याद रखें। PDF ले लो, PDF काफ़ी अच्छी PDF है, ठीक है ना, ले लो सभी लोग। निम्न में से किसने आगरा के किले का पुनर्निर्माण करवाया था? आगरा के किले का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? चौथा क्वेश्चन को देखो, चौथे क्वेश्चन का यहाँ पर डी करेक्ट है, अकबर ने, ठीक है ना, अकबर ने आगरा के किले का पुनर्निर्माण करवाया था, याद रखिए हमेशा, option number D correct answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या है, आगरा का किला निम्न में से किस वंश के राजपूतों के पास था? आगरा का जो किला था किस वंश के राजपूतों के पास था, बताओ फटाफट। पांच क्वेश्चन बताओ, पांचवा क्वेश्चन।
सी करेक्ट है, सिकरवार के पास था, ठीक ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखें आप सभी लोग, सिकरवार। अगला क्वेश्चन देखिए फिर, सिक्स क्वेश्चन क्या है, आगरा का किला प्रथम विवरण किस वर्ष मिलता है गाइस? आगरा के किला का प्रथम विवरण किस वर्ष मिला था या फिर मिलता है? चौथे को सिक्स क्वेश्चन का यहाँ पर एक रेट है 1080 ईस्वी में, ठीक है ना। कब कब विवरण मिलता है? 1080 में मिलता है, याद रखें। मेहरानगढ़, मेहरानगढ़ का किले का निर्माण निम्न से किसने करवाया था? मेहरानगढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? सेवन का एक करेक्ट राय जोधा ने करवाया था, हमेशा याद रखें राय जोधा ने, ठीक ना। मेहरानगढ़ किले की, मेहरानगढ़ का किला कहाँ स्थित है बताओ भैया? मेहरानगढ़ किले मतलब जो किला है कहाँ पर स्थित है? क्या सूरत में है, जोधपुर में है, गन्नौर में है या फिर पुणे में है? आठवें का बी करेक्ट है, जोधपुर में है, हमेशा याद रखें, ठीक ना। मेहरानगढ़ का किला जोधपुर में है, याद रखें। मेहरानगढ़ का किला भारत के किस राज्य में स्थित है? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? मेहरानगढ़ का किला जो है जोधपुर में है, ये जोधपुर किस राज्य में है? मेहरानगढ़ का किला किस राज्य में स्थित है? राजस्थान राज्य में स्थित है, याद रखिए, राजस्थान जोधपुर में ये, ठीक ना, यहीं पर मेहरानगढ़ का किला स्थित है राजस्थान में। चलिए अगले क्वेश्चन पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, रणथंभौर का किला कहाँ स्थित है? क्वेश्चन पूछा जाता है रणथंभौर का किला कहाँ स्थित है? क्या क्लिक करोगे? इसका राइट आंसर क्या जा रहा है? क्या गुजरात है, मध्य प्रदेश है या फिर सवाई जयसिंह है, जोधपुर है या फिर कोई नहीं? दसवें का यहाँ पर सी करेक्ट है, सवाई जोधपुर, ठीक ना, राजस्थान, सवाई जोधपुर राजस्थान। रणथंभौर का किला कहाँ स्थित है? सवाई जयसिंह मतलब जोधपुर राजस्थान। सवाई माधोपुर भारत के किस राज्य में स्थित है बताओ फटाफट। सवाई माधोपुर भारत के किस राज्य में स्थित है? ग्यारहवें का डी करेक्ट है, ये भी राजस्थान में ही स्थित है, याद रखें राजस्थान में बहुत अधिक किले। फिलहाल इसका राइट आंसर जा रहा है डी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, इस दुर्ग का निर्माण किस राजा के द्वारा करवाया गया था? जो एक भैया दुर्ग दिख रहा है सवाई माधोपुर भारत का जो है, इस दुर्ग का निर्माण किस राजा के द्वारा करवाया गया था? बारहवें क्वेश्चन का एक करेक्ट है, राजा सज्जन वीर सिंह के द्वारा, ठीक ना, राजा सज्जन वीर सिंह के द्वारा यहाँ पर इस दुर्ग का निर्माण करवाया गया था। कौन सा दुर्ग था? यहाँ पर देखिए सवाई माधोपुर, ठीक ना। राजा सज्जन वीर सिंह नागिन किस वंश से संबंधित हैं? राजा वीर सिंह नागिन किस वंश से संबंधित हैं? थर्टीन का यहाँ पर बी करेक्ट है, चौहान वंश से संबंधित है, हमेशा याद रखें। अजमेर का किला निम्न से किसने बनवाया था? अजमेर का किला किसने बनवाया था? अरे फोर्थ क्वेश्चन का देखो, फोर्टीन क्वेश्चन को, राजा मानसिंह प्रथम ने बनवाया था अजमेर का किला, ठीक है ना। राजा मानसिंह ने बनवाया था अजमेर का किला, हमेशा याद रखें राजा मानसिंह ने, ठीक है ना, अजमेर के किले का निर्माण करवाया था। अजमेर का किला भारत के किस राज्य में स्थित है? अजमेर का किला भारत के किस राज्य में स्थित है?
फिफ्टीन क्वेश्चन में पंद्रहवें का डी करेक्ट है, ये भी राजस्थान में ही स्थित है। अजमेर का किला राजस्थान में ही स्थित है, याद रखें। फिलहाल इसका भी राइट आंसर आ रहा है डी के साथ, ठीक है ना, राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखो, कुंभलगढ़ का किला किसने बनवाया था? कुंभलगढ़ का किला किसने बनवाया था? क्या करेक्ट है इसका? कुंभलगढ़ का किला किसने बनवाया था? सी करेक्ट है, राणा कुंभा ने बनवाया था। हमेशा याद रखें, राणा कुंभा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुंभलगढ़ किले का निर्माण राजा कुंभा ने करवाया था। सी राइट आंसर हो जाएगा। फिलहाल कुंभलगढ़ का दुर्ग किस जिले में स्थित है? बताओ फटाफट। कुंभलगढ़ का जो गाइस आपका दुर्ग है किस जिले में स्थित है? सेवनटीन क्वेश्चन का बी करेक्ट है, ये भी राजस्थान में ही स्थित है, याद रखें। Option number C correct, B correct answer हो जाएगा राजस्थान। राजसमंद भारत के किस जिले में स्थित है? राजसमंद जो है इस किला है भारत के किस जिले में स्थित है? अठारहवें क्वेश्चन का सी करेक्ट है, ये भी राजस्थान में ही है, याद रखें, ठीक है ना। राजसमंद भारत के किस जिले में स्थित है? राजस्थान जिले में स्थित है। हमेशा राइट आंसर हो जाएगा बी के साथ इसका। फोर्ट विलियम का निर्माण निम्न में से किसने करवाया था? फोर्ट विलियम का निर्माण किसने करवाया था? उन्नीस क्वेश्चन को देखो, यहाँ पर राइट आंसर आ रहा ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा करवाया गया था, ठीक है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा फोर्ट विलियम का निर्माण करवाया गया था। फिलहाल राइट आंसर जा रहा है इसका ऑप्शन नंबर डी के साथ, याद रखें। फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है, किस राज्य में भैया बता सकता है कोई? फोर्ट विलियम जो है किस राज्य में स्थित है? हरियाणा, पंजाब, कोलकाता, इनमें से कोई नहीं। ट्वेंटी का सी करेक्ट है, यहाँ पर कोलकाता में स्थित है, याद रखिए। पश्चिम बंगाल की राजधानी का इस कोलकाता यहीं पर स्थित है फोर्ट विलियम, हमेशा याद रखें। सीएम कौन है? ममता बनर्जी हैं पश्चिम बंगाल की। फोर्ट विलियम कोलकाता में किस नदी के किनारे पर बना बना हुआ है किला है गाइस बताओ। फोर्ट विलियम का इस किला बना हुआ है किस नदी के किनारे बना हुआ है गाइस? ट्वेंटी वन क्वेश्चन का सी करेक्ट है, हुगली नदी। कौन सी? हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है ये फोर्ट विलियम जो आपका किला है, याद रखें सी करेक्ट है। फोर्ट विलियम किस वर्ष बनवाया गया था गाइस? ये फोर्ट विलियम का निर्माण किस वर्ष हुआ था? 22 का राइट आंसर जा रहा है ए के साथ, 1781 में इसका निर्माण करवाया गया था, ठीक है ना। फोर्ट विलियम का याद रखें, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। फोर्ट सेंट जॉर्ज किला निम्न में से किसने बनवाया था? फोर्ट सेंस सेंट है, फोर्ट सेंट जॉर्ज किला किसने बनवाया था? ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनवाया था ये भी किला, ठीक है ना। फोर्ट सेंट जॉर्ज किला ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बनवाया गया। फोर्ट सेंट जॉर्ज किला कहाँ स्थित है? फोर्ट सेंट जॉर्ज किला कहाँ स्थित है? 24 का यहाँ पर ए करेक्ट है, तमिलनाडु राज्य में स्थित है, याद रखें। कहाँ पर? तमिलनाडु राज्य में स्थित है फोर्ट सेंट लॉर्ड लार्ज किला। फिलहाल इसका भी ए करेक्ट आंसर ही है। हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? 25 क्वेश्चन को देखो, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था?
तो करेक्ट आंसर जा रहा है ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर बी, महाराजा महाराजा सवाई ने, ठीक ना। महाराजा सवाई भी राजस्थान के ही थे, ठीक ना। हवा महल का निर्माण महाराजा सवाई ने करवाया था। हवा महल भैया राजस्थान में ही स्थित है, याद रखें आप सभी। हवा महल का निर्माण किस वर्ष कराया गया था? हवा महल का निर्माण किस वर्ष कराया गया था? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? हवा महल का निर्माण किस वर्ष कराया गया था? ट्वेंटी सिक्स का यहाँ पर ए करेक्ट है, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया गया था हवा महल का निर्माण। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है ना। हवा महल का निर्माण कब करवाया गया था? सत्रह सौ निन्यानवे में करवाया गया था, याद रखें। हवा महल भारत के किस राज्य में स्थित है? पूछा जाता है क्वेश्चन। हवा महल कभी कभी पूछ लिया जाता है भारत के किस राज्य में स्थित है एक इस महल, तो हमेशा याद रखें इसका राइट आंसर जरा सी के साथ ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट है। राजस्थान राज्य में स्थित है। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर है। भैया हवा महल राजस्थान में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन देखा जाए, महाराजा पैलेस कहाँ स्थित है? महाराजा पैलेस कहाँ स्थित है? ट्वेंटी एट का यहाँ पर बी करेक्ट है, मैसूर में स्थित है, ठीक है ना। मैसूर में, मैसूर भारत के किस राज्य का एक गैस पार्ट है या फिर शहर है? बताओ फटाफट, मैसूर जो है भारत के किस राज्य का एक शहर है ये कमेंट करके बताओ ट्वेंटी एट का। महाराजा पैलेस का अन्य नाम क्या है? महाराजा पैलेस का अन्य नाम क्या है? ट्वेंटी नाइन का यहाँ पर ए करेक्ट है, मैसूर पैलेस भी इसको बोलते हैं, याद रखें, ठीक ना। महाराजा पैलेस को मैसूर पैलेस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देख लो गाइस, ये क्वेश्चन आ ही चुका है। मैसूर जिला जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? आपसे पूछा था ट्वेंटी एट में, बट यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। मैसूर जिला जो है भारत के किस राज्य में स्थित है पूछा जा रहा है। थर्टी क्वेश्चन का यहाँ पर करेक्ट आंसर है सी के साथ कर्नाटक राज्य में स्थित है, हमेशा याद रखें, ठीक ना। कर्नाटक राज्य में स्थित है मैसूर जिला, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, थर्टी वन क्वेश्चन क्या है? महाराजा पैलेस भारत के किस राज्य में स्थित है? नहीं नहीं, स्थित नहीं पूछा है, पर निर्माण पूछा है। महाराजा पैलेस का गाइस निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शंस पढ़ो फटाफट। क्या औरंगजेब ने, शाहजहां ने, अकबर ने या फिर कृष्ण राजेंद्र वाडियार फोर्थ ने? कृष्णा है, कृष्ण नहीं, ठीक ना। बताओ फटाफट, थर्टी वन क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर डी, कृष्णा राजेंद्र वाडियार फोर्थ ने करवाया था यहाँ पर महाराजा पैलेस का निर्माण, याद रखो। अगला क्वेश्चन देख लो फिर यहाँ पर क्या है, राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार कौन थे? राष्ट्रपति भवन का जो डिजाइन है इसके वास्तुकार कौन थे बताओ फटाफट। थर्टी टू क्वेश्चन, एडमिन लुटियंस थे, याद रखें। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट है, Edwin Lutyens. Option number C के साथ इसका सही उत्तर जा रहा है, याद रखो आप सभी। अगला क्वेश्चन देखो, राष्ट्रपति भवन का निर्माण आरंभ किस वर्ष हुआ था? जब निर्माण होना स्टार्ट हुआ था किस वर्ष स्टार्ट हो रहा था गाइस, ठीक है ना, राष्ट्रपति भवन निर्माण। थर्टी थ्री का ए करेक्ट है, उन्नीस सौ बारह में बनना था, याद रखें। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, उन्नीस सौ बारह। अगला क्वेश्चन देखा जाए फिर यहाँ पर, चलो फिर देख लो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनना है। देखिए आप सभी लोग, थर्टी फोर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है।
राष्ट्रपति भवन का निर्माण किस वर्ष पूर्व हुआ था? पूर्ण है यहाँ पर, पूर्व नहीं पूर्ण, ठीक ना। राष्ट्रपति भवन जो गाइस इसका वर्क जो गाइस कार्य हुआ था किस वर्ष पूर्ण हुआ था? Thirty four question, thirty four का यहाँ पर option number B correct answer जा रहा है, 1931 में पूर्ण हुआ था, याद रखें। विक्टोरिया मेमोरियल के वास्तुकार कौन थे? विक्टोरिया मेमोरियल के वास्तुकार कौन थे? थर्टी फाइव का यहाँ पर डी करेक्ट है, विलियम इमल इमसन, इमरसन, ठीक ना, विलियम इमरसन थे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, इसको भी आप सभी याद रखो प्लीज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को, करो फटाफट। विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? क्या कोलकाता है, उड़ीसा है, पश्चिम बंगाल है, झारखंड है? क्या है करेक्ट आंसर इसका? थर्टी सिक्स का ए करेक्ट है, कोलकाता राज्य में स्थित है Victoria Memorial, option number A correct है, याद रखो आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लो फिर यहाँ पर, विक्टोरिया मेमोरियल डैश कालीन स्मारक है, किसका है? मुग-, मुगलों का यानी कि ब्रिटिश का, मुगल का, मौर्य का, हर्यक का। विक्टोरिया मेमोरियल डैश कालीन स्मारक है। थर्टी सेवन का ए करेक्ट है, ब्रिटिश का है, याद रखें आप सभी लोग, ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखा जाए, दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? दरवाजा का बताओ फटाफट, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। तो राइट आंसर था थर्टी एट का ऑप्शन नंबर सी अकबर ने, ठीक ना, याद रखें। दरवाजा कहीं कहीं लिखा होता है बुलंद दरवाजा, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक ना, वही है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? थर्टी नाइन का राइट आंसर है यहाँ पर option number guys B, Uttar Pradesh में स्थित है। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित है, याद रखें आप सभी लोग, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बना है, अकबर ने बुलंद दरवाजा को किस वर्ष, मतलब किस वर्ष नहीं, किस विजय के स्मारक के रूप में रूप में बनाया था? जो अकबर ने गाइस बुलंद दरवाजा बनवाया था, किसकी विजय पर गाइस इसने बनवाया था? हरियाणा विजय, गुजरात विजय, राजस्थान विजय, उत्तर प्रदेश विजय। सभी को पता है, बच्चे बच्चे को पता है गुजरात विजय, ठीक ना, याद रखें। फिलहाल राइट आंसर जा रहा है इसका ऑप्शन नंबर बी के साथ। गुजरात विजय के टाइम गाइस अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था और ये गाइस उत्तर प्रदेश में स्थित है, याद रखें। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? फोर्टी वन क्वेश्चन, बड़ा इमामबाड़ा जो है कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब या फिर राजस्थान? इकतालीस का करेक्ट आंसर है यहाँ पर ए, उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये भी बड़ा इमामबाड़ा, याद रखें, option number A correct answer है। कुतुब मीनार का निर्माण मतलब कि निर्माण या संस्थापक कौन था गाइस? कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो फोर्टी वन क्वेश्चन का नहीं, फोर्टी टू क्वेश्चन का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने निर्माण करवाया था, बट यहाँ पर निर्माण पूर्ण नहीं हुआ था गाइस, पूर्ण नहीं हुआ था, पूर्ण करवाया था इल्तुतमिश ने, ठीक ना, पूर्ण करवाया था इल्तुतमिश ने, संस्थापक थे ये और निर्माण करता है, यानी पूर्ण कार्य पूछा जाए तो यहाँ पर इल्तुतमिश क्लिक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी थ्री क्वेश्चन का, ताजमहल का वास्तुकार कौन था? ताजमहल का वास्तुकार कौन था?
पिंगली वेंकैया, उस्ताद अहमद लाहौरी, एडमिन न्यूटन है, एडविन लुटियंस है यहाँ पर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जा रहा है किसके साथ? तैंतालीस क्वेश्चन का करेक्ट है बी, उस्ताद अहमद लाहौरी ने ताजमहल का निर्माण, मतलब कि यहाँ पर वास्तुकार थे उस्ताद अहमद लाहौरी। ताजमहल का निर्माण किस वर्ष किया गया था? ताजमहल का निर्माण किस वर्ष किया गया था? 1632 में किया गया, याद रखिए ए करेक्ट है, 1632 में यह ताजमहल का निर्माण किया गया। अशोक स्तंभ किसने बनवाया था? कौन कर रहा है? अशोक स्तंभ किसने बनवाया था? अशोक स्तंभ अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, सम्राट अशोक। 45 क्वेश्चन का करेक्ट है डी, सम्राट अशोक ने अशोक स्तंभ का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अशोक स्तंभ कहाँ स्थित है? सारनाथ, कुशीनगर, पावापुरी, इनमें से कोई नहीं। छियालीस क्वेश्चन का करेक्ट है ए, सारनाथ में स्थित है, याद रखें अशोक स्तंभ सारनाथ में स्थित है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा, झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया था? कौन कर रहा है? अढ़ाई दिन का झोपड़े का निर्माण किसने करवाया था? ये ढाई दिन में बनकर तैयार हुआ था। कितने दिन में? ढाई दिन में, ठीक ना, 2.5 दिन के दिन में बनकर तैयार किया गया था। तो इसका झोपड़ा का निर्माण किसने करवाया था? अशोक, शाहजहां, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश। सैंतालीस क्वेश्चन का सी करेक्ट है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ पर इसका निर्माण करवाया था अढ़ाई दिन का झोपड़े का। अढ़ाई दिन का झोपड़ा भारत के किस राज्य में स्थित है? अढ़ाई दिन का झोपड़ा भारत के किस राज्य में स्थित है? अड़तालीस क्वेश्चन का एक करेक्ट है, यहाँ पर राजस्थान राज्य में स्थित है, याद रखें अढ़ाई दिन का झोपड़ा राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, विजय स्तंभ भारत के किस राज्य में स्थित है? विजय स्तंभ भारत के किस राज्य में स्थित है? पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। उनचास क्वेश्चन का यहाँ पर डी करेक्ट है, राजस्थान में, याद रखें विजय स्तंभ राजस्थान में स्थित है। इसका निर्माण, विजय स्तंभ का निर्माण किसने, किस वर्ष हुआ था गाइस? किस वर्ष शुरू हुआ था पूछा जा रहा है। फिफ्टी क्वेश्चन का एक करेक्ट है, चौदह सौ अड़तालीस में विजय स्तंभ का निर्माण कार्य शुरू हुआ था। इक्यावन क्वेश्चन देखिए, चार मीनार कहाँ स्थित है? पूछा जा रहा है चार मीनार कहाँ स्थित है? तेलंगाना, राजस्थान, पंजाब, नई दिल्ली। इक्यावन क्वेश्चन का एक करेक्ट है तेलंगाना, ठीक ना, तेलंगाना में स्थित है। तेलंगाना कहाँ है गाइस? राजस्थान, यहाँ पे तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद है ना, तो यहाँ हैदराबाद में ही स्थित है। लास्ट क्वेश्चन देख लो, चार मीनार का निर्माण किस वर्ष कराया गया था? ए करेक्ट है पंद्रह सौ इक्यानवे में। याद रखें, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर सकते हो और शेयर कर सकते हो फाइव स्टूडेंट के पास। Thank you.